येस, बूर्णिंग किड्स, लेट एस ठाहे दमा हिंदी क्यास, वट दे सब्जेक तुड़े, हिंदी, राई, इछले क्लास में हम क्या क्या किये बच्यों, रिविजन करें, और ये फिर मन एग्जाम भी आप लोग, आप लोग लिखें, येस, होब ये अग्जाम भी आप ल आप लोग WhatsApp में भीजना है, और क्या करना है बच्चों, मैं जब आपको की आँसर भीजती हूं, तब आप लोग क्या करना है, स्कोर मार्स में सबके स्कोर मार्स में मुझे सेंड करना है, ठीक है, तो शुरू करें आज के प्लास, आज क्या सिखेंगे बच्यों, वेंजना स सिखेंगे, और इंगलीष में ओकोल्स अंदा क्योंस शुरूकरोम्स सीखेंगे, और hij augmented में स्वाय और वेंजना हमलों सीखेंगे, चीके, तो वेंजना कितने है बच्चों, चुंने है बच्चों, हिंदी में सारे मिलां चें, 10 तीस, कितने है बच्चों, 10 तीस, 10 तीस, य आज क्या करेंगे, टेक्स्स बुक में एक साथ picture के साथ पूरे letters हम लोग एक बत पढ़ेंगे, पिर क्या करेंगे वरक बुक में पहला अक्षर, त्यारे के वेंचल का पहला अक्षर कर, कौनसा कर है, भी हम सीखना शुरू लिखना सीखेंगे ठीक है बच्चों, पहले क्या करो, open your book, हिंदी सरिता बुख, पेश नम्बर 9, पेश नम्बर 9, हिंदी बुख, टेक्स बुख, ओपन करो, प्रिबार मैं वर्पूप्य आपको एक बार लिखके दिखाँ दी, ठीक है, open your टेक्स बुखना, देखो बच्चों, पेश नम्बर 9, पहले हम लोग letters पढ़ेंगे, फिर बार में एक बार हम लोग picture के साथ पढ़ेंगे, ठीक है, ये ग, और ख, येस, देखो, ये ग, घ, और न, येस, ये च, छ, और ज, ज, ये निय, ट, ठ, ड, ढ, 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 ज, नम्, त, ठ, द, ध, नम्, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह, क्ष, त्र, और द्निय, ये सारे आपके वेंजन के अक्षरे हैं बच्चों, और हम आज एक बार क्या करेंगे, पिक्चर के साथ और एक बार पढ़ेंगे, देखो, कर से कमल, और खर से खग, ये स, गर से गजर, और घर से घर, और गर, चर से चरखा, छर से छतरी, और जर से जड, जर से छश, और ग्या, तर से तब, ठर से ठन्थन, और दर से डंडा, धर से धर, और न, ये स, तर से तलवार, और थर से थन, ये स, दर से दरपन, और धर से धर, न, न से नल, ये स, प, प से पतं, और फ से फल, ये स, ब से बतक, ये स, ब से बतक, और भ से भट, म, म से मगर, ये स, य, य, से यद्न, र, र, से राथ, ल, ल, से लवण, ये स, लवण, और व, व, से वट, और श, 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 से शह, ये स, बच्चों, श, से शह, और श, से शटंक, स स से समर और ह ह से हल और क्ष से शपनक क्या है क्ष से क्षपनक के सेंट और त्र से क्या है पत्र त्र से वर्ड लास्ट लेटर है देखो त्र यहां पर लास्ट लेटर है तो क्या है त्र से पत्र यस यह लास्ट अक्षर द्निया है द्निया से द्नियानी क्या द्निया से द्नियानी याने की स्कॉलर यस यह पूरे आपके वेंजन अक्षर है यह आप लोग क्या करना है बच्चों पूरे पूरे आप लोग को रोज एक बार पिक्चर के साथ आपको पढ़ना है ठीके अभी मैं वर्क बुक दिखाऊंगी देखो देखो वर्क बुक में पेश नमबर 15 ओपन करो बच्चो यस और देखो ग्लास वर्प डालना है ग्लास वर्प क्या है ग्लास वर्प 29-21 डेट भी डालना है और क्या करना है यहाँ पर? क, पहला आक्षर कौन सा है? क, क से क्या है बच्चो? क से कमल, क से कमल यानि की लोटस, येस, मैं अभी आपको एक लाइन पूरे ट्रेस करके और दूसरे लाइन आपको लिखके दिखाऊंगी और आप लोग पूजे पूरे पेश कम्पलीज करना है ठीक है बच्चो? देखो यहाँ पर पहला लाइन, ट्रेस की डॉटेड लाइन दिये रहते हैं, उसको आप लोग क्या करना है? अच्छे से ट्रेस करना है, देखो ऐसे, ऐसे, yes, neatly you have to do, और स्लीपिंग लाइन, देखो पहला क्या करना है आपको? स्टैंडिंग लाइन करना है, फिर यहाँ एक गोल और यहाँ एक आधा गोल, ऐसे करना है, फिर उपरे स्लीपिंग लाइन करना है, ठीक है? देखो ऐसे ही आप लोगों को, पहले स्टैंडिंग लाइन, फिर पूरा गोल, आधा गोल और स्लीपिंग लाइन, ऐसे आपको neatly पहले वर्क बूप में करना है फिर नेक्स्ट क्लास में में क्लास वर्क में आपको कैसे लिखना है बताऊंगी ठीक है बच्चो ये पूरे आप लोग अच्छे से कंप्लीट करो येस देखो येसे ही आप लोगों को करना है अब देखो ये एक लाइन आपको ट्रेस करके दिखाऊंगी पहले जब आप वर्क को ओपन करते हो तब आपको क्या करना है पहले आपको डॉटेड लाइन पे ही ट्रेस करना है डॉटेड लाइन पे अगर ट्रेस करना आप लोग स्टार्ट कर रहे तो आपको क्या हो जाएगा अच्छे से लिखने के लिए आपको आ जाएगा ठीक है तो what you have to do you have to first trace on the dotted line in the workbook then you easily come to know how to write yes children ऐसे ही आप लोगों को क्या करना है पूरे पेज आपको लिखना है yes पूरे पेज आप लोग लिखके मुझे ये classwork का आज भेजना है और क्या करना है बच्चो क्या करना है बहलो आप लोगों को text book में पूरे picture के साथ पूरे picture के साथ रोज आपको पढ़ना है ठीक है बच्चो classwork complete करके मुझे भेज दो और मैं notebook में next class में कैसे लिखेंगे वो मैं दिखाऊंगे ठीक है बच्चो धन्यवाद बाई